हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा यदि पशु को किसी भी प्रकार का यदि रिएक्शन, जैसे दवाई से, यदि टेबलेट से हो जाए, इंजेक्शन से हो जाए, यदि आप ग्लूकोज लगा रहे हैं उससे हो जाए, या कैल्शियम की बोतल चढ़ा रहे हैं उससे हो जाए, या आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की जो मधुमक्खी व ततैया यदि काट भी ले उससे भी यदि आपके पशु को यदि किसी प्रकार का यदि कोई कीड़ा काट ले तो यदि रिएक्शन हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, कौन से इस प्रकार के इंजेक्शन और मेडिसिन आपको उपयोग में लेनी चाहिए, पूरी डिटेल से बताऊंगा। यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को आप पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा। जिस तरह से आप इस चैनल को जितना प्यार, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें, इसके लिए आप सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। देखो, बहुत इस प्रकार के मेरे पास मैसेज भी आ रहे थे, कह रहे थे कि सर यदि किसी भी प्रकार की जो टेबलेट, बोलस या इंजेक्शन से यदि रिएक्शन हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए। देखो, मैं एक बात आपको बताना चाहता हूं कि आज की वीडियो में मैं आपको सही और सटीक जानकारी ही दूंगा। बेफालतू के मैं आपको कोई ऐसे इंजेक्शन नहीं बताऊंगा कि जिससे यदि आपके पशु को यदि किसी भी प्रकार का यदि रिएक्शन होता है तो वही आपको ट्रीटमेंट करेंगे, आपको रिजल्ट भी मिलेगा, ऐसा बात नहीं है। देखो, किसी भी प्रकार की यदि रिएक्शन होता है तो पशु में सबसे पहले क्या होता है, उसकी स्किन के ऊपर छोटे छोटे दाने से उभर आते हैं। कई बार पशु में लाल लाल चकत्ते भी दिखाई देने लग जाते हैं, दाने उभर आते हैं पशुओं पर, चमड़ी के ऊपर। और आपके पशु की जो सॉफ्ट जगह होती है, जिस प्रकार से कान है, मुंह है, एनस है, वेजाइना है, जो एक्सटर्नल है, वहाँ पर क्या है कि स्वेलिंग आ जाती है, सूजन भी आ जाती है। और साथ ही साथ क्या होता है, कई बार पशुओं को क्या है कि रिएक्शन हो जाने के बाद में क्या है कि पशुओं को टेम्परेचर भी बढ़ जाता है, कई बार पशु की बुखार हो जाती है और आपका पशु सांस लेने में भी दिक्कत आ जाती है। यदि क्रिटिकल स्टेज होती है तो उसमें सांस लेने में दिक्कत आती है और आपका पशु क्या है कि बेचैनी महसूस करने लगता है, आपका पशु के पेट दर्द की भी शिकायत हो जाती है। कई बार ऐसा देखा है, आपका पशु बैठता है, खड़ा होता है, इधर उधर उछलता कूदता रहता है। यदि किसी भी प्रकार का यदि रिएक्शन हो जाता है तो ये आपके पशु में जो सिम्टम्स हैं, इस प्रकार के सिम्टम्स आपके पशु में देखने को मिलते हैं। एक और बताना चाहता हूं कि यदि आपके पशु को जब भी यदि आप Iv fluid लगाते हैं, जैसे इंजेक्शन Iv fluid लगाते हैं, जैसे ग्लूकोज लगा रहे हैं या आप कैल्शियम लगा रहे हैं पशुओं को, तो यदि ग्लूकोज में कैल्शियम लगाते हैं, इसमें यदि आपके पशु को रिएक्शन होता है तो क्या कंडीशन होती है, उसमें आपके पशु की पूरी बॉडी पर कंपकंपी होती है, आपके पशुओं को क्या है कि बेचैनी महसूस होती है, आपका पशु धूजने लगता है अचानक। तो उस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, जो Iv fluid है उसको बंद कर देना चाहिए। एक बात आप जरूर ध्यान रखें, यदि आपके पशु को जब भी यदि आप ड्रिप लगा रहे हैं और आपके पशु को बेचैनी हो रही है उस समय, तो उस समय आपको तत्काल ड्रिप बंद कर देनी चाहिए। इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना है।
यदि आप कई बार इस प्रकार की स्थिति यदि संभाल नहीं पाते हैं तो कई बार पशुओं की क्या है कि जब आप ड्रिप लगा रहे हैं, आप ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो कई बार पशु की ऑन स्पॉट मृत्यु भी हो जाती है। इस बात का आपको क्यों ध्यान रखना है, क्योंकि वो जो ड्रिप है वो आईवी में ब्लड में जा रही है डायरेक्ट, तो उसमें कई बार ये डर भी होता है। और कई बार क्या है कि आपके पशु को जब भी रिएक्शन होता है तो उससे डायरिया यानी दस्त भी आना स्टार्ट हो जाता है, दस्त करना प्रारंभ कर देता है। तो देखो इस प्रकार के यदि आपके इस पशु में सिम्टम्स हैं तो एक बात और ध्यान रखना आप, जब यदि आपके पशु को सांस लेने में दिक्कत है, यदि आपके पशुओं को एलर्जिक रिएक्शन हो गया है किसी भी प्रकार की दवाई या किसी भी प्रकार के जानवर ने काट लिया, यदि मधुमक्खी भी काट ली है, ततैया ने भी यदि काट लिया है या किसी कीड़े ने भी काट लिया है, यदि आपके पशु को सांस लेने में दिक्कत आ रही है तो उसको क्या है कि खुले वातावरण में आपको रखना चाहिए, किसी बंद जगह नहीं रखना चाहिए, खुले वातावरण में रखें जहां पर आपके पशु को अच्छी तरह से हवा या मिले ताकि वो सांस लेने में उसे कोई दिक्कत न हो। अब देखो इसमें करना क्या आपको, इसके लिए आपको करना यही है कि जो ये इंजेक्शन आते हैं जिस प्रकार से आपको एविल, एक तो आपको इंजेक्शन लेना है एविल जो आपको दिख रहा है, एविल लेना है बड़े पशु में यदि आपको इस प्रकार की दिक्कत है, क्रिटिकल स्टेज है जिनका बॉडी वेट 400 से 500 केजी है, तो आप 15 से 20 एम एल आप एविल ले सकते हैं। और उसके साथ आप जो इंजेक्शन आता है डेक्सोना, डेक्सामेथासोन यानी डेक्सामेथासोन इंजेक्शन है, उस इंजेक्शन को आपको मिला लेना है। जिस प्रकार से आपने 15 एम एल आपने एवी ले लिया और उसके अंदर आपको 10 एम एल डेक्सोना डेक्सामेथासोन इंजेक्शन मिला करके उस पशु को यदि इस प्रकार की यदि स्थिति आपको देखने को मिलती है तो दोनों को मिला करके और आपको आईवी यानी डायरेक्ट वेन में देना है, स्लो धीरे धीरे आपको चढ़ा देना है। इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना, एक्यूट स्टेज में आपको जाते ही करना है। लेकिन कई बार ऐसी स्थिति देखने को मिलती है कि कई बार पशु यदि प्रेग्नेंट हो और वो यदि इस प्रकार की स्थिति यदि देखने को मिले तो उसमें आप जो डेक्सामेथासोन है वो आप बिल्कुल उपयोग में न लें। उसकी जगह आप जो कोर्टिकोस्टेरॉइड है, जिस प्रकार से आइसोफ्लूड है, आइसोफ्लूपेरिडोन साल्ट का जो इंजेक्शन आता है वह इंजेक्शन आप उपयोग में लें। जिस प्रकार से ये इंजेक्शन है आइसोफ्लूड, वैसे आइसोफ्लूड के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। ये उस पशु को आप बड़े पशु हैं तो उसे 10 एम एल इंट्रामस्कुलर ही आपको लगाना है। और ये तो है बड़े पशु की डोज। छोटे पशु में यदि आप डेक्सोना ए भी लगाना है तो आप उसे पाँच पाँच एम एल दोनों को मिक्स करके उन्हें आईवी लगा दें। अब आईवी लगाने के बाद में आपको क्या करना है कि आपको पाँच से दस मिनट आप उस पशु को देखना है, दस मिनट तक। यदि दस मिनट तक यदि आपका पशु को यदि रिलीफ मिल जाता है, बेचैनी से मुक्ति मिल जाती है तो कोई बात नहीं है। यदि फिर भी नहीं मिलती है तो आपको क्या करना है, हाइड्रोकोर्टिसोन सोडियम सक्सीनेट नाम का जो एक इंजेक्शन आता है, हाइड्रोकोर्टिसोन सोडियम सक्सीनेट नाम का जो एक इंजेक्शन आता है, वह इंजेक्शन उस पशु को 10 एम एल इंट्रावीनस लगा देना। यदि इससे यदि आपके पशु को मुक्ति नहीं मिल रही है, यदि आराम नहीं आ रहा है फिर भी, तो आपको वो इंजेक्शन उपयोग में लेना है। जो मैंने इस साल्ट का इंजेक्शन बताया वो 10 एम एल उस पशु को इंट्रावीनस लगा देना है। अब देखो जो एविल इंजेक्शन होता है वो एंटी हिस्टामिन इंजेक्शन होता है, यदि किसी प्रकार का एलर्जिक रिएक्शन हो जाता है तो उसको रोकता है। इसी प्रकार जो डेक्सोना होता है, डेक्सामेथासोन, ये इंजेक्शन होते हैं, ये क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेरी, इंटाआर्थराइटिस या पशुओं को या एंटीहिस्टामिन, दोनों प्रकार के इंजेक्शन होते हैं। यदि ये इंजेक्शन आप उपयोग में लेंगे तो आपके पशु में किसी भी प्रकार का जो रिएक्शन है उससे आप अपने पशु को बचा सकते हैं। यदि आपके पशु में रिएक्शन की वजह से यदि बुखार आ गया है, टेम्परेचर थोड़ा चढ़ गया है, तो उसके लिए आप जो मिलोनेक्स प्लस आता है, मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल साल्ट का जो इंजेक्शन आता है, वो आप अपने पशु को, बड़े पशु को 15 से 20 एम एल इंट्रामस्कुलर, और जैसे छोटे हैं तो उसे 3 से 5 एम एल इंट्रामस्कुलर भेड़ बकरियों में आप उस इंजेक्शन को लगवा सकते हैं। ये इस प्रकार आप ये ट्रीटमेंट आप जो ये मैं जो बता रहा हूँ, किसी भी प्रकार की जो ड्रिप हो, इंजेक्शन हो या कीड़ा काट ले, रिएक्शन हो जाए, तो ये बेटर से बेटर ट्रीटमेंट है। इसके अलावा आप कोई ऐसा इंजेक्शन उपयोग में लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको यदि किसी भी जो मैंने ये बताया इस विधि से यदि आपके पशु को रिएक्शन हो जाए तो जो हाइड्रोकोर्टिसोन सोडियम सक्सीनेट इंजेक्शन बताया वो भी आपको अपने पास रखना चाहिए, वो आपको ह्यूमन के मेडिकल पर आपको उपलब्ध हो जाएगा, क्योंकि कई बार इस प्रकार का रिएक्शन हो जाता है और देखा भी है मैंने, तो वो इंजेक्शन उपयोग में हमें लेना ही पड़ता है। यदि आपको इस तरह की मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें और ये जितने भी जो इंजेक्शन है वो आप अपने पशु चिकित्सक की देखरेख में ही उपयोग में लें। थैंक्स, धन्यवाद।